आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। क्या है यार, China पगला गया है। तो अमेरिका के मिलिट्री बेस पे China बोल रहा है कि देखो ये अमेरिका की गलती है, अमेरिका ने Coronavirus छोड़ा है। गजब गजब देश है भाई China, मजा ही आ गई भाई। देखो जो भी बोलो जो भी कहो, मैं मानता हूं कि China बहुत नाकारा है, सच में बहुत, मतलब जिस तरीके से वो काम करता है या जिस तरीके, लेकिन भाई उसकी स्ट्रैटेजी कमाल की रहती है। मतलब अगर वो पीछे पड़ गया तो पड़ गया, जान छुड़ा के भागना पड़ता है, ऐसा है। तो हम बात करेंगे दोस्तों, China के ऊपर आरोप लग रहे थे, WHO बोल रहे थे कि China में जाके Covid-19 China की लैब से निकला है, चलो हम इन्वेस्टिगेट करते हैं। जो बाइडन ने 90 दिन, इधर अमेरिका ने रिपोर्ट निकाल दी, सीआईए ने रिपोर्ट निकाल दी, ऑस्ट्रेलिया मीडिया ने रिपोर्ट निकाल दी कि हाँ 2015 में चाइनीज साइंटिस्ट ये बात कर रहे थे कि Coronavirus जो है वो छोड़ दो। इधर जो बाइडन ने बोल दिया कि 3 महीने के अंदर अंदर रिपोर्ट दो। China ने बोला बेटा अभी तुमको बताते हैं, रुको, बहुत उछल रहे हो ना। China ने बोला ये Covid-19 तुम्हारे यहां से निकला है, और अब पूरे के पूरे China में एक लहर सी दौड़ गई है कि Covid-19 अमेरिका से निकला, रैप सॉन्ग बन गए हैं। बात करते हैं दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करो, इंस्टा पे फॉलो करो, टेलीग्राम पे आओ। इतनी सारी डिसइंफॉर्मेशन है, इतनी सारी डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन चल रही है Covid-19 की। अमेरिका के मिलिट्री बेस जो कि मैरीलैंड में है, वहां से ये लीक हुआ है Covid-19, ठीक है। और अमेरिका इंटेलिजेंस हम पे रिपोर्ट निकालेंगे, अरे जाओ यार, तुमने लीक किया है, हमको हमारे ऊपर आरोप लगा रहे, शर्म नहीं आती। मई में ही जो बाइडन ने बोला था कि 90 दिन के अंदर अंदर Covid-19 कहां से आया है बताऊंगा मैं, मैं आपके सामने कच्चा चिट्ठा खोल के China का रख दूंगा। ये वुहान लैब लीक थ्योरी कि वुहान ये लोग Covid-19 बना रहे थे, ये वायरस बना रहे थे और ये वहां से लीक हो गया, ये पक्की खबर है, 90 दिन के अंदर अंदर सच्चाई सामने आ जाएगी। China ने बोला अभी मैं सच्चाई बताता हूं तुमको, रुको। लेकिन अभी तक रिपोर्ट रिलीज नहीं हुई है, रिपोर्ट अभी 90 दिन हुए ही नहीं है, अभी होंगे 90 दिन, या 90 दिन क्या, मई जून जुलाई, हाँ यार 90 दिन तो हो गए, मतलब 10, शायद 8-10 दिन बाकी होंगे। तो China बहुत ऑफेंसिव हो गया है। China को डर भी है ना कि यार अगर रिपोर्ट में कुछ उल्टा सीधा हुआ, क्योंकि अमेरिका की बात तो सुनती है पूरी दुनिया, तो फिर हम क्या करेंगे, रुको अभी तब तक इनकी हम बखिया उधेड़ते हैं। तो चाइनीज सोर्सेज जो हैं, बेसलेस क्लेम दोस्तों, किसी का बेस मतलब अजीब और गरीब क्लेम लगाए जा रहे हैं कि Covid-19 अमेरिका ने बनाया, अजीब और गरीब। आप समझिए रैप म्यूजिक से लेकर फेसबुक पोस्ट तक लेकर इतने ज्यादा प्रोपेगेंडा अमेरिका के ऊपर चला दिए हैं। हालांकि खाली चाइनीज ऑडियंस ही बहुत खुश हो रही है, ताली बजा रही है, वाह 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 अमेरिका को हम घेर रहे हैं। और समझिए कि international criticism, China international criticism की भाई क्या कर रहे हो, कुछ तो शर्म करो। हर कोई क्रिटिसाइज कर रहा है, हर किसी को पता है कि China का रोल क्या है पैंडेमिक में। ये चीज अब आप समझिए कि शायद आपने कभी वॉशिंगटन डीसी, यहां पे फोर्ट डेट्रिक जो है वॉशिंगटन डीसी के पास में, आपने कभी इसका नाम भी नहीं सुना होगा। ज्यादातर अमेरिकन ने इसका नाम सुना ही नहीं होगा कि है क्या। अब China में ये हाउस होल्ड नेम बन गया है। अब China को कुछ तो खोजना था, तो China के प्रोपेगेंडिस्ट ये बता रहे हैं कि ये Conspiracy थ्योरी जो बता रहे हैं कि Covid-19 जो है ये यही फोर्ट डेट्रिक से लीक हुआ है। अब फोर्ट डेट्रिक है क्या? अमेरिका के बायोलॉजिकल वेपन्स प्रोग्राम का ये पार्ट है। अबे अगर आरोप लगाना था तो एरिया 51 पे लगा देते, गधे हैं चाइनीज, वहां पे तो चलो काफी ज्यादा क्रेडिबल रहता क्योंकि अमेरिका एरिया 51 की बात करें तो अमेरिकन एयरफोर्स का बहुत ही वो सीक्रेट बेस है और वहां पे वेपन्स टेस्टिंग होती है, खतरनाक वेपन टेस्टिंग। तो अभी तक वो पब्लिक डोमेन में है ही नहीं, आप एरिया 51 जा नहीं सकते। कल मैंने उस पर लेक्चर बनाया, आप जरूर देखिएगा एरिया 51 क्या है। वहां पे ऐसा बोला जाता है कि एलियंस है, लेकिन एक्चुअली में वो अमेरिका का सीक्रेट बेस है। तो उस पर अगर तुम आरोप लगाते तो ज्यादा ऑथेंटिक लगता। तुम पता नहीं फोर्ट डेट्रिक कौन से कौन से जमाने का फोर्ट है, ये बायोलॉजिकल वेपन प्रोग्राम है, यहाँ पे बायोमेडिकल लैब्स हैं, लेकिन हाँ ठीक है, बायोलॉजिकल वेपन प्रोग्राम टेस्ट होते हैं तो लगा होगा कि अगर इस इसको हम लैमलाइट में लेके आएंगे तो बढ़िया रहेगा। तो इबोला, स्मॉल पॉक्स, ये सब यहां से आए हैं <laughs> ये बोला है। चाइनीज नेशनलिस्ट ने तो एक रैप सॉन्ग निकाल दिया है, सीडी रेव, और इसको जाओ लिजान जो चाइनीज फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्समैन है, बताइए जो ऑफिशियल है भैया, कम से कम फॉरेन मिनिस्ट्री, तो आप एक बात बताइए कि अगर भारत में उल्टा सीधा आरोप लगने लगे तो क्या आईएस ये सब बोलेंगे? ये Conspiracy थ्योरीज को कोई आगे थोड़ी ना बढ़ाता, कोई पढ़ा लिखा इंसान, लेकिन इनकी तो फॉरेन मिनिस्ट्री आगे बढ़ा रही है। अगर आप इस रैप सॉन्ग को सुने कि कितने प्लॉट्स जो है, कितने सारे प्लॉट्स है तुम्हारी लैब में, कितनी सारी डेड बॉडीज हैं जो तुमने लटका रखी है, क्या तुम छुपा रहे हो, दरवाजा खोलो, फोर्ट डेट्रिक का दरवाजा खोलो, बोलो कुछ तो बोलो। तो मिस्टर जाओ ने ये ट्वीट अगस्त में किया था, इसी पे रैप सॉन्ग बना दिया। अब मिस्टर जाओ की बात करें तो आपको पता ही है कि ये पगला पगलेट हैं एकदम। इनकी जो स्टाइल है ना वो एग्रेसिव, बहुत डिप्लोमेसी में भयानक है, मतलब एग्रेसिव है ये काफी ज्यादा। अरे हम ही, हाँ हम ही ने क्या क्या कर लोगे बताओ, ऐसा है इनका, हम ही हैं। तो अमेरिका की ओरिजिन थ्योरी को इन्होंने ही बल दिया। और अभी अगस्त से, इसी अगस्त में दोस्तों एक के बाद एक ट्वीट्स आए। अब समझिए कि ये बायो लैब फोर्ट डेट्रिक में बंद हो चुकी है। तो जुलाई 2020 में लिखा था इन्होंने कि भाई एक बात बताओ, ये फोर्ट डेट्रिक बंद क्यों की तुमने, तुम्हारा काम हो गया, तुमने वायरस को लीक कर दिया, तुमने बंद कर दी। इससे पहले हम आगे बढ़े दोस्तों, हमारी सेल लाइव है, रक्षाबंधन सेल, और आज आखिरी दिन है। आज रात 12 बजे तक सेल क्लोज कर दूंगा मैं। तो सारे Courses पे शानदार डिस्काउंट है, 25% ऑफ है। बंधन 25 यूज करिए, 90 से 95% Courses पे ऑफ है। तो एलिगेशंस क्या है? एलिगेशंस यही है कि ये जो Covid-19 है ये फोर्ट डेट्रिक से ही आया है। अब आप ये समझिए कि इस पे बाकायदा डिबेट्स हो रही हैं, स्पेशल रिपोर्ट छप रही है, एक एक घंटे की डॉक्यूमेंट्री छप रही है China में कि फोर्ट डेट्रिक से ये लीक हुआ है। क्लेम्स जो है वो चाइनीज ऑफिशियल, जो China के ऑफिशियल्स हैं, जो वहां के सिविल सर्वेंट है, वो बढ़ा रहे हैं कि हाँ ये किया है। ये एक हैशटैग चला था इसमें, समझिए वीबो जो China का ट्विटर है, China में ट्विटर नहीं चलता, फेसबुक नहीं चलता, वहां पे अपना बाइडू है, वीबो है, ये सब चलता है। तो China का जो वीबो है, ट्विटर का इक्विवेलेंट, 100 मिलियन, समझिए 10 करोड़ व्यूज आए। पूरा का पूरा China पगला गया कि यस अमेरिका ने ये किया है। अब ईरा हुबर्ट जो कि सीनियर इन्वेस्टिगेटिव एनालिस्ट हैं ग्राफिका में, वो बताती हैं कि ये अजीब और गरीब है, ये एक सस्टेन्ड कैंपेन है और ये एक नैरेटिव को प्रमोट करने का बहुत बढ़िया तरीका है। वैसे तो ज्योग्राफिकली ये नैरेटिव को, मतलब पूरे China को ये मानने पे मजबूर किया जा रहा है, पूरी दुनिया को भी, कि ये जो वायरस है ये अमेरिका से ही लीक हुआ। न्यूज़पेपर ने भी ऑनलाइन पिटिशन यहाँ पे लॉन्च की है। समझिए न्यूज़पेपर ने, China का जो न्यूज़पेपर है, ऑनलाइन पिटिशन लॉन्च की कि WHO से बोला है कि आप फोर्ट डेट्रिक को इन्वेस्टिगेट करवाइए। और समझिए 2.5 करोड़ लोगों ने इसको साइन किया है। स्विट्जरलैंड से लेकर फिजी तक पूरा प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है कि स्विट्जरलैंड में भी है ये। नॉन चाइनीज ऑडियंस को लेके आओ ना, आप WHO को भेजो। चाइनीज स्टेट मीडिया ने, आप समझिए कि एक स्विस साइंटिस्ट है विल्सन एडवर्ड्स, अब उन्होंने यह बताया था कि वॉशिंगटन इतना ज्यादा ऑब्सेस्ड है China को अटैक करने के लिए, उसको ओरिजिन से कोई मतलब ही नहीं है, वो बस China को ही, डेल्टा फाइंडिंग छोड़िए, वो China को ही घेरना चाहता है। अब इसी को टैग करते हुए चाइनीज, China जो है इन्हीं को ही टैग, विल्सन एडवर्ड्स को टैग करते हुए बोल रहा है कि अमेरिका से निकला है ये बेसिकली। लेकिन बाद में स्विस मीडिया ने ये बोला कि भैया देखो, विल्सन एडवर्ड्स का कोई नाम, कोई ऐसा साइंटिस्ट नहीं है, ऐसा ये फिक्टिशियस प्रोपेगेंडा प्रोफाइल है जो कि China ने बनाई, तो China ने प्रोफाइल बना के ये काम किया है, हम ऐसे इंसान को नहीं जानते। तो गजब का प्रोपेगेंडा जो है वो फैलाया जा रहा है अमेरिका के खिलाफ। एक और पॉपुलर थ्योरी है जो कि नेशनल टैबलॉइड ग्लोबल टाइम्स में पब्लिश हुई थी। इसमें भी वायरस के ओरिजिन्स को यूएस से मतलब कनेक्ट किया गया है। अब न्यूज़पेपर ये सजेस्ट करता है कि डॉक्टर बेरिक, डॉक्टर रैल्फ बेरिक जो कि फोर्ट डिट्रिक में रिसर्च कर रहे थे, वो एक नया ह्यूमन इन्फेक्टिंग वायरस बना रहे थे, उसको इन्होंने Coronavirus नाम दिया। ये पेपर जो है नॉर्थ कैरोलिना बेस्ड रिसर्च वहां पे छपा।
और वायरस का ट्रांसमिशन जो है वो एक्चुअली बैट से नहीं हुआ, ये तो अमेरिका ने छोड़ा है। हालांकि इस पेपर में यही था कि बैट से ही ट्रांसमिशन हुआ है। तो एडिटर नोट में ये साफ साफ था कि ये सब प्रोपेगेंडा थ्योरी है, फॉल्स थ्योरी है, बस China जो है वो अमेरिका को कटघरे में खड़ा करना चाहता है। ये चीज आप समझिए, Voice of South Asia, South Pacific, इसने भी खूब बढ़ चढ़ के सब फैलाया है। अब यही था, देखिए China वैसे बिल्कुल भी ये नहीं दिखाएगा कि हमारा इसमें हाथ है, हमारे मीडिया का हाथ है, लेकिन जब आप इसमें रिसर्च करेंगे तो ये पाया गया कि यस, ये चाइनीज स्टेट ओन करती है। ये China की जो स्टेट न्यूज एजेंसी है, China न्यूज सर्विस का ही है Voice of South Asia. BBC ने ये भी देखा, एडवर्ड का जो फेसबुक पेस्ट है, पोस्ट है, बहुत उसने अटेंशन ड्रॉ किया कि हाँ अमेरिका से आया, फोर्ट डेट्रिक से आया है, और उसको बहुत सारे फेसबुक अकाउंट पे शेयर किया गया, क्योंकि China में तो फेसबुक चलता नहीं है। ईस्टमैन टायला जो मलेशिया में, और टायरा श्मिट, लेकिन बाद में पता चला टायरा और श्मिट जो हैं ये किसका है पता ही नहीं। प्रो चाइनीज स्टोरी जो चला रहे हैं, फेसबुक पेजेस ये चला रहे हैं, लेकिन कौन ऑपरेट करता है इन अकाउंट को ये नहीं पता। अब जहां तक है ये China ही, चाइनीज ही ऑपरेट करते हैं इस तरीके के अकाउंट्स को। और समझिए ये फेसबुक से, यूट्यूब से, ट्विटर से ये फोर्ट डेट्रिक थ्योरी को बहुत बल मिल रहा है, एम्पलीफाई होती जा रही है लगातार, और अमेरिका का मूड भी खराब हो रहा है। अब देखिए China जो प्रोपागेंडा फैला रहा है Covid-19 पे, इससे दुश्मनी बनेंगे, दोस्त तो बनेंगे नहीं। लेकिन यस, ये बात बिल्कुल सही है कि पूरे के पूरे China को, बीजिंग को ये कन्विंस करने में कामयाब हो गया कि वायरस तो भैया अमेरिका से ही आया है। ऐसा डोमेस्टिक लेजिटिमेसी सबसे इंपॉर्टेंट रही है China के लिए, उसको दुनिया से मतलब ही नहीं है, दुनिया क्या बोले हमको कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन घर में सब अच्छा बोलना चाहिए। बहुत अच्छी बात है China की, घर को वो अपने आप को संभालता है, उसको दूसरों की फिक्र नहीं है। ये घर में घर वालों को मानना चाहिए। तो ये है China का प्रोपेगेंडा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.